एधर बजो 7 चैप्टर जो है मैंने पहले उसको रिकॉर्ड कर लिए पूरा उसके बाद में 6 रिकॉर्ड करो लेकिन आप लोट पहले 6 करो तो वहां पे मेरी बातें उस हिसाब से होगे मैंने अभी तक 6 अपलोट नहीं किया लेकिन मैं पहले 6 अपलोट कर रहा हूं ठीक है त तो सब्सक्राइब अच्छा सिक्स क्या है सिक्सा पर्मोटेशन कमिनेशन प्रॉबबिलिटी टफट टफट कह रहा हूं टफएस्ट पोर्शन है आपकी फॉस्ट रियर सब्सक्राइब होना नहीं चाहिए टाफ लेकिन बच्चे पढ़ते नहीं है तो इसके टाफ होता है यह टीचर से पढ़ाते नहीं यह अच्छा वड़ा है यहां पर क्यूंकि वह चेप्टर है जो इतना टीचर को नहीं आए डिया नॉम्मली टीचर इसको सही तरह उनको खुद समझ नहीं आरी बच्चों को क्या पढ़ाएंगे तो अब होता ही है कि पुरानी बुक थी आप तो पुरानी बुक में 7.1 में आपका अखिर चोड़ो इस टॉपिक को बताने की जुरत नहीं है लेकर चलो मैं आटी दे देता हूं कि वीडियो जो मैं लगाने लगा हूं देखो होगा यह कि यह चेप्टर जो है ना यह मैं पहले लास्ट यह में अपलोड कर दिया और यह चेप्टर नबर 6 के अंदर बचों अगर आप देखो तो अलग से मैं समझाओं इसके सैंसरी मनती और शायद मैं वह समझा भी ना पाऊं ऑनलाइन क्लासिस के अंदर मैं अपने बच्चों को पहली बोदिया था कि यह यह topic मैंने पहली पढ़ाए मैं तो online class में अलग से पढ होंगा जैसे इस lecture में आप लोग यह देखोगे कि जो 7.1 का टॉपिक है फेक्टोरियल वह मैं पढ़ाओंगा फिर उसके इंशाला कोशन भी इसी लेक्टर में हम सॉल्व कर लेंगे तो जो टॉपिक्स हैं जो मैं पढ़ाओंगा यह वह पुरानी जो मैंने लास्ट यह करवाओंगा कुछ कोशन मुझे लगेंगे क्या मैंने पहले बहुत डेटेल में करवा दिये तो वह मैं साथ ही अडिट करके पुराने वाले इसके साथ लगा दूंगा तो इस तरीके सब्सक्राइब करेंगे अब आज चाप्टर नवर सिक्स मैं 7.1 बोल रहा था 6.1 चाप पर थी और अभी इसके नथी लेकिन दुबारा मैं 4.1 को इग्रोर करके दुबारा अपनों को बताओंगा इसके बाद आप लोग देखोगे कि मैं एडिट की होगी वीडियो जिसमें आप लोग फैक्टोरिल के बारे में पुरा सीखोगे पैंते चालिस मिंट का लेक्शर ह कि अश्ञुआला के बारे में देटेल में आप दूबारा सीखोगे तो अगर पहले सीख लिया उसको ढ़ीदी देख लेना तो इन्शालला आप टॉपिक लगेगा उसको पूरा अप लोगो देख लेना उसके बाद इंशालला सिपन्ट मंजयो उसको सॉल्व कर रहोंगे असलामेखों स्वेंट्स इंशाले इस लेक्टर में हम चैप्टर नबर सेविन जो इसको स्टार्ट करेंगे चैप्टर नमर सेविन जो इसका नाम मैं भूल गया हूं उसका नाम है पर्मोटेशन जी चलिए रव तीन हिस्से हैं जो आप इस चैप्टर में बढ़ोगे पहले का नाम है पर्मोटेशन दूसरी चीज़ कहला है जाएगी कम्बिनिशन और तीसरी चीज़ है इंट्रोडक्शन तू प्रॉबिलिटी ठीक है यह है आप लोगों का चैप्टर नाम में तो आपको लग रहा है कि तीन चीज़े पर्मोटेशन और इंट्रोडक्शन तू प्रॉबिलिटी लेकिन यह तीन नहीं है इसके अंदर सबसे पहरा टॉपिक जो आप लोग पढ़ोगे हो फैक्टोरियल होगा नाम में नहीं लखावा लेकिन फैक्टोरियल में टॉपिकल उसके अंदर पढ़ना है पर्मोटेशन कबिनेशन इवन प्रॉबिलिटी इन सब में फैक्टोरियल बड़ा काम आएगा इसी तरीके से जो दूसरा टॉपिक जो इसके हैडिंग में आपको नजर नहीं आएगा जो है कांटिंग प्रिंसिपल जो हम पढ़ेंगे तो इसके लाबा यह जो शुरू के बेसिक टॉपिक है उसके बाद पर हम पर्मोटेशन पर जा रहेंगे पर्मोटेशन की है 7.2 कंबिनेशन की 7.3 और 7.4 & 7.5 यह है प्रॉबिलिटी की पेपर के पॉइंट इसकी नहीं है की ठीके पेपर में एक सवाल आता है 5,3 इसको $YES25 के छोड़ सकते हो ठीका है आज्बैक प्रहन अगया अगर आंगर आप इसको अपनी युनिवस्टी की पढ़ाई में देखो तो प्रॉबिलिटी का बगाइदा पढ़ाया जाएगा आपको अगर आपको इंजिनिंग कर रहे हो मैक्सिमम फिल्ड में आपको प्रॉबिलिटी और स्टैटिस का पढ़ाया जा रहा है तो इसके बहुत एप्लिकेशन से इग्णोर इसलिए होता है तो हम उसी से करेंगे जब हम पर्मॉटेशन पढ़ लेंगे तो आप लोगो खुद ही आईडिया हो जाएगा कि 7.9 पे आप फॉर्म लागा की भी कर सकते हूं तो यह सब चीजें करने से पहले जो सबसे पहरा काम हमने करना है वह पहरा काम क्या है कि हम find करेंगे सबसे पहले मालूग करेंगे factorial क्या चीज़ है ठीक है तो start करेंगे हम factorial से जो वर्ड आपनों के सामने में ले रहा हूं यह spelling है इसकी factorial F-A-C-T-O-R-I-A-L यह factorial होता क्या है इसके बारे में समझने से पहले इसकी importance देख लेते हैं कि हम क्यों इसको use करते हैं क्या वज़ा है इंपोर्टेंस देखोंगे तब बाद अच्छी समझाएगी वह वज़ा है कि वच्चों अगर आप लों के पास को प्रोड़क्त में लिख दो लंबा चौड़ा प्रोड़क्त लेकिन ऐसा प्रोड़क्त जिसमें को नमबर मिस ना हो इस प्रोड़क्त लेकिन अब लिखने पर 10 सेकंट लगे घुसा भी आरे लिखते पर टाइम भी जाया हो रहा है आपका फालतुक्त आपको काम करना पड़ रहे हैं तो यह पूरी चीज लिखने से बेतर है कि अगर आप इसकी को शॉर्ट फॉर्म बना दो तो आपका सवाल इसी हो जाएगा शॉर्ट फॉर्म मतलब इस पूरी चीज को आप इस तरह भी लिख सकते हो और आप यह सिंबल दाल दो यह सिंबल क्या होगा इस सिंबल का मतलब यह होगा कि जिस भी नंबर का फैक्टोरियल निकाल लड़े हो आप क्या करो उस नंबर को लिखो और उस से नीचे जाते जाओ मतलब वन स्टेप आप नीचे जाओ सैमें से नीचे सिक्स फाइव फॉर फ्री टू वन कहां तक जाना है अप टू वन तक आप ले जाना है तो इन सब चीजों को अगर आप मल्टिप्लाइब करो तो यह चीज कहलाती है सैवें फैक्टोरियल इसी तरीक अब आपको मतलब समझ आ गया कि हाँ यार मुझे इसको एड़ देना है तो खाली 5 को मतलब नहीं है मैंने सिंबल ला अब इसको मैंने एक मतलब दे दिया वो के फैक्टोरियल तो क्या मतलब बनेगा क्या लिखोंगे 5 और उससे वीचे जाते जाओगे 4 फिर 3 फिर 2 और कहा कर वा रहा होता हूं तो मैं इसकी छोड़ी सी डेस्मिनेशन दिखवा देता हूं ताकि आप लों की अंडेस्टेंटिंग के लिए बस याद रहे क्या सीज़े होती है तो फैक्टोरियल और पॉजिटिव इंटीजर यह पात इंपॉर्टेंट है यह थुरदीर बताऊंगा यह पॉजिटिव इंटीजर ही मैंने क्यों लिख्या है तैक्टोरियल और पॉजिटिव इंटीजर फॉर एंपल एन मैं क्या रहा हूं उसको इस दा प्रोड़क्ट और और पॉजिटिव नंबर्स पॉजिटिव इंटीजर गोलना अच्छा वर्ट रहेगा पॉजिटिव इंटीजर लेस देन और एक्वल तू है ठीक है करना क्या है सबसे पहले तो आप जहाद में क्लियर कर लो यह जो फैक्टोल की मैंने बात बोली है यह सिर्फ वैलिड है पॉजिटिव इंटीजर सबसे पहली बात पॉजिटिव दूसरी बात इंटीजर इंटीजर क्या होते हैं अगर आप इंटीजर की बात करो तो 1,2,3,4,-1,-2,-3 सब लेकिन अब ही मैं बात करो positive इंटीजर को मैं नचल नंबर भी कहते हो 1234 यह सब क्या कहलते हैं पॉजिटिव इंटीजर जहाइं इस ही का factor निकाल सकते हो हाँ इसमें एक exception है जोके 0 है 0 का factorial भी define है हाला कि 0 positive integer नहीं है 0 ना positive ना negative है लेकिन उसको हमने define किया है वो एक अलग चीज है उसको हम बाद में discuss करेंगे लेकिन factorial जो है वो exist कर रहा होता है positive integer पे जो general form जो definition में करवार हो है सब positive integer के उपर valid है 0 एक अलग case है उसको हम बाद में discuss करेंगे हमने क्यों define किया बड़ा important चीज है कि 0 factorial क्या होता है वो एक अलग चीज है वो इंशाला हम discuss करेंगे तो factorial जितने भी है वो positive number के लिए exist करते हैं बागी किसी number के लिए exist नहीं करते हैं तो बागी number के लिए क्या करते हैं वो थोड़ दिरे बाद में आपकों से discuss करता हूं कि क्या alternate हमने निकाला वे factorial के लावा तो सबसे मैंने definition पर आजो कि factorial of positive integer n आपके पास कोई भी n है जो कि positive integer है जैसे मैंने कबाया था 7 5 तो इसका factorial का मतलब क्या है ये product है किस चीज का of all the positive integer सब positive integers का factorial का मतलब क्या था ये सब numbers का product था जो या तो मतलब इसके बराबर है मतलब 5 खुद या 5 से कम less 4, 3, 2, 1 और up to 1 तक जाना है क्यों जो positive integer की बात की गई है तो आखरी positive integer क्या है वन है इसके बाद जो integer आएगा 0 वो positive नहीं कहला जाएगा तो किसी भी number के factorial का मतलब आप उस number को लिखो और उससे less जितने भी numbers है उन सब को लिखो up to 1 तक और उन सब को multiply करो तो ये factorial कराए जाएगा ठीक है अब दूसरी बात क्या है इसकी notation notation पे ज़रा आजाते है एक notation तो मैंने आपनों को लिखवाई भी है दूसरी notation भी देख लो कि for example अगर आप n number जारा n कुछ भी हो सकता 5, 6, 10 कुछ भी आप ले सकते हो आप इसको या तो n factorial इस तरह लिखोगे या आप इस तरह लिखोगे दोर तरीके से बात लिखी जा सकती है अब इंपोर्टन बात क्या है इंपोर्टन बात बात बताने से पहले एक सेकर अब जो आपनों को मैं थोड़े मशूर बता देता हूं यह वह वह हैं जो आपनों को सब्सक्राइब आपको याद होगे तो आपको याद होना चाहिए तो सबसे पहले कि मैं आपनों के सामने लिखता हूं सब्सक्राइब का मतलब क्या है अभी आप बताया था कि सब्सक्राइब आप इन सब नंबर को मल्टिप्लाइब करो रिजर्ट आपके पास आएगा 500040 इसी तरीके से सिक्स फेक्टोरियल क्या होगा इन सब को मल्टिप्लाइब करोगे तो आपके पास आएगा 720 इसी तरीके से इसी तरह फेक्टोरियल क्या होगा 54321 वन इसमें आप इसमें आप इसमें आपको याद होने चाहिए कि सिक्स फेक्टोरियल क्या होता है इसी तरह फेक्टोरियल क्या होगा 4321 और यह होता है 24 इसी तरहीके से 2 फेक्टोरियल यह होगा 21 अतलब और आखरी हम कुम सा कंसीडर करेंगे वन फेक्टोरियल जो के बराबर होगा वन के कौर नमर तो बचा नहीं है ना डेफिनिशन क्या कहती है कि पॉजरिव इंटीजर जो उस से लेस हो या उसके बराबर हो अब वन जो है वो इसके बराबर ही है अब इससे कोड़ अन्सट मतलब यहां पर नहीं होगा वो पॉजिटिव नहीं होगा तो डेफिनिशन के मताबिक आपने देख लिया के जीरो फैक्टॉरियल कोई एक्जिस्ट नहीं कर रहा है हमने वन से स्टार्ट किया वन टू थ्री फोर फ़ाइब और अप टू आप जितने पॉजिटिव निकाल सक उसके बाद हम डिसकस करते हैं कि जीरो फैक्टॉरियल कर क्या जगड़ा है क्योंकि बड़ा मश् stlair जैने कि 05 फैक्टॉरियल वन क्यों होता है आप ढसे समझते हैं कि 0 वैक्टॉरियल को 0 अशाहीए तो खैरत देक लेंगे कहा सीजाइए क्या सीन है मैं इसकी जरलन फार में लेखना हो बिल्कुल इसी डेफिनेशन के पर है क्या आप कंसीडर कर दो आपके पास एक नंबर एंड है और आप ने कि जानत पॉँआ एक नंबर एंड या आपने ठीक है इसके फेक्टोरिल को आपने क्या डिफाइन किया था कि अगर एंड का आप इसको आप निकालना है तो आप न लिखो मुल्टिप्लाय जो एंड से वन कम है उसको आप किस्ता लिखोगे एंड माइनस वन है जैसे शैवेग्स से इस तरहीं किसे उसके बाद क्या होगा एंड माइनस थू थिर एंड माइनस थ्री आप कम करते जाओगे, कहां तक आपने जाना है, वन तक आपने जाना है, तो मतलब आप यह multiply करते जाओगे, करते जाओगे, एक टफ़ा आएगा, क्या थी आएगा, फिर टू आएगा, और अब टू, वन है, आप देखो हरे के फेक्टोरिल के end में वन ही आ रहा है, मतलब पर लिखा, फिर एक कम, फिर कम, फिर कम, अब टू 3, 2, 1, बिल्कुल end पे आपने जाना है, तो और आप इसमें 10 पूट करोगे, एंकी जवाब पे, तो 10, 10-1, 9, 10-2, 8, 10-3, 7, फिर 6, 5, 4, 3, 2, 1, end पे हो जाएगा, ठीक है, अब फेक्टोरिल ना ज़रूरी नहीं क्या सकते हो, इसके लाव को और मैथर नहीं है, नहीं, आप इसको, इसको आप यह कैसे हो, पार्शल फेक्टोरियल, हाफ फेक्टोरियल, जो भी आप कहना चाहो, उस पाम में ब्रेक कर सकते हो, for example, अगर मैं आपको एक्जेंपल देता हूँ, नीचे, फिर पदाता हूँ, for example, अ मैं 1 तक निजाना चाहते हृँ मैं 4 तक रुकना चाहते हृँ, तो अगर आप 1 से पहले रुको पेना, तो आपको शीय की थीर है, अब यह आप की मरजी होती है, अब ही जब मैं आप लोंको QSysons कर वाँगा, 7.1 के, तो उसमेंétait situation के मुताबिक आपको अपने हिसाब से रोकना पड़ता है वो situation में बदा रहता हूं आपके पास सवाल आता है कि आप इसको कि आपके पास काफी दूर हो जाएंगे करीब कर लेता है अब के बगार निकाला आपके मुश्किल है 25 वेक्टोरियल को करो फिर इसको 23 वेक्टोरियल करो फिर इनको आपस में डिवाइड करो लंबी करें लेकिन आप यह बहुत असानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं कैसे सबसे पहले आपने देखना है नुमिरेटर और इनॉमिरेटर क होगा डिनॉमिरेटर में भी हो सकता है आप में बस यह देखना है कि बड़ा फेक्टोरियल कहां पर है नियुमिरेटर में आप क्या गोड़ो बड़े फेक्टोरियल को एक्स्पेंड करो मैं 25 को किस तारा लिख सकता हूं मतलब 25 फेक्टोरियल को 25 multiply 24 multiply 23 multiply 22 और इस चीज चलत मतलब मैं लिखूंगा 25 24 23 और मैं यहां पर रुख जाओंगा अगर मैं 1 से पहले रुखूंगा तो मुझे फेक्टोरियल लगाना पड़ेगा अब 24 25 फेक्टोरियल को आप इस तरह भी लिख सकते हैं मैंने वह चीज बतायती है आपकी मर्जी आप कहीं भी रुख सकते हैं अब यहां पर आपको असानी थी 23 पे रुखना आप 23 पे रुखकर ठीक है और इसी रहा था है 23 फेक्टोरियल से 23 फेक्टोरियल आप कैंसल करता है आप पीछे बहुत इसी मुल्टिप्लिकेशन है 25 को आपने मुल्टिप्लाय करना है 24 से तो आइगेस यह श्याइज 600 आ रह पाशल फेक्टोरियल करके आपने इसको सॉल्व कर दिया ठीक है तो जरब फॉर्म यहां तक हम ने देखी थी अब जरलफ फॉर्म को भी हम पाशल लोगते आप दिक्सक्टोरियल बराबर होगा एन मल्टिप्लाय एन-1 इसके बाद निमटिप्लाय करना फोर एन माइन क्योंकि पूरा लिखने से बेतर इतनी लबी फॉर्म लिखने से बेतर आप यहां तक रोग देते हैं अब इसमें आप कोई भी नबर पुट कर दो फॉर इसमें पुट कर रहें तो 10 फैक्टोरियल क्या होगा टैन मुल्टीप्लाइ 9 फैक्टोरियल ठीक है आप इस तरह कुछ करवा दो तो एन माइनस 1 फैक्टोरियल बराबर हो जाएगा एंट फैक्टोरियल डिवाइड वाइड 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 न पर इस चीज़ को लिखने का एक और तरीका यह लिए यह मैंना पूरा फैक्टोर से लिड़िटा आपनों को बता दिया अब वोक्त है कि ब जिरो फैक्टोरियल इस एक्वल टू वन असूली तोर पे जो आपनों के जहन में आरा है जितनी महत आपके अभी तक पढ़ी है आपनों के जहाएगी जिरो फैक्टोरियल का आंसर जीरो होना चाहिए वन कहीं से भी जस्टिफाइग नहीं कर रहा है इस चीज़ को समझने से पहले या मैं पहले समझा देता हूं उसके बाद जो इस पर आम तो पर इतरास करते है ना उसके जवाब में जवाब दूँगा ताकि आपनों का थोड़ा ना क्लेर हो जाएगा है सबसे पहले सको देख लेते हैं कि जिरो प्रेक्ट अंसर होता है कैसे कि अम ने मालूम कर रहें का थरीका यह है कि यह फार्मला में आपको साम लिखा रहा है इसको चोड़ दो यह आपी में बताऊंगा यह दूसरा तरीका होगा पैटरन के हिसाब से भी आपको बता हूंग और जब n belong कर रहा हो natural number से या positive integer आप कह दो natural number में लिखो या positive integer लगो बात देखिए मतलब इस formula में आप कोई भी positive integer ही put कर सकते हो जो के factorial की definition है अब सवाल है कि 0 तो positive नहीं होता इसको हमने अलग से क्यों define किया सबसे पहरे इसकी importance देख लो zero को हमने define करने के में जुरत इसलिए पढ़ी है क्योंकि जब आप permutation, combination और यह सब चीज़ें आप क्यों solve कर रहे हो probability के लिए आप permutation क्यों पढ़ोगे आप combination क्यों पढ़ोगे क्योंकि आपको probability निकाल ली है probability में दोना चीज़ें आ रही होती है तो ultimately आप इस नतीजे पे पहुंचोगे कि इन तीनों topic में किसी भी सवाल के अंदर zero factorial लाजाता है अब zero factorial को define करना बढ़ा important हो गया क्योंकि ये चीज़े मारून करने के लिए आपको zero factorial पता होना चाहिए तो that's why zero factorial को define करना important है तो ये तो आपने importance देखी कि हम क्यों zero factorial के पीछे बढ़ा है क्योंकि ये important है इसको define करना अब दूसरी बात define किस तरीके से करें लिए इसको ये जो formula आप लोगे सामें factor का लिखा में है positive integer से लिए आप इसमें one put करता हो ये इस formule में जबा मैं one put करता ओँ n factorial वराबर है n multiply n minus one factorial इसमें मैं n की जगा one put कर सकता हूu ये one से greater one से कुछका इम ने put कर सकता friends when better जैगा one put करता हू我 जाए new factorial यहाँ पे एं ती में one put करता हू और bracket और अनदर भी n की जगा में one maयरनctor ठीक है आपको बता है one factor का आंसर क्या ओता है one के बराबर अभी बता या तो one factor तो one हो गया यह बन अपने जवाबे यहां पर एक one minus one zero अब इस नतीजे पर पहुंच गिए हो कि for example consider करो आपको zero factor का आंसर भी नहीं बता आपने इसको define करना है आपने math का ये rule बच्पन से देखा रहा है कि यार one answer कैसे आता है अगर दो number में से एक number one हो तो जाहिर सी बात है दूसा number क्या आना चाहिए दूसा number भी one होना चाहिए तभी one को one से multiply करोगे तो answer one आएगा ना यार देखो left hand side पर answer one आ रहा है right hand side पर एक number one है अब भाई one को आप किस number से multiply करोगे कि result पर one आएगा एक ही option है कि one को अगर आप one से multiply करोगे तभी result पर one आएगा one को अगर किसी और number से multiply करोगे तो answer one नहीं आ सकता है तो इस तरह हमें define किया कि जिरो फेक्टरिल क्या होता है वन के बराबर वना यह जो फॉर्मले तो satisfy नहीं होगा जिरो फेक्टरिल के for example अगर value आप टू लेगी तो one multiply two क्या होता है two के बराबर तो two one के बराबर कैसे हो सकता है तो equation ही आपकी गलत हो जाएगी तो that's why zero factor को आप में define कर दी है जिसके बराबर one के बराबर हो दूसरे एंगल से भी समझ सकते हो कि one यहां के यहां पर divide हो गया one divided by one zero factor one के बराबर हो गया तो यहां से यह basic definition जो चैते हैं कि सर यह zero factor one कहां से आया वो यहां से आया इस तरीके से आपने zero factor को define कि है कि उसकी value होती है अब यह एक तरीका है चीज एक ही है अभी जो मैं दूसरा समझाने रहा हूँ वो भी यह है लेकिन उसको दूसरे तरीके से मैं समझा रहा हूँ ताकि मजीद बात आपनों को clear हो जाए और वह एक pattern based pattern based का मतलब यह जो मैंने formula आपनों के सामें लिखवा है इस formula की ज़रा मैं दो तीन values लिखता हूँ ताकि concept आपके रहा हूँ इस formula में for example वैसे reason काफी है बताने के लिए यह मजीद concept लेगने के लिए आपनों को बाती बाता हूँ formula देखो वही है लेकिन दूसरे एंगल से बाता है अगर आप इसके अंदर four put करते हो for example n की जगा four put करो यह हो देखा four minus one three यहां पे n की जगा four put करो four factorial यहां पे n की जगा four put करो तो आप यह observe कर रहे हो के three factorial बराबर है four factorial upon four यही है ना इसी तरीके से अगर मैं n की जगा यहां पे three put करता हूँ तो three minus one two factorial यहां पे n की जगा three put करो यहां पे n की जगा three put करो तो तो two factorial किसके बराबर हो गया three factorial upon three और यह बिल्कुल valid है बही four factorial क्या होता है 24 24 divided by four six तो आपको पता है three factorial six six divided by three two आपको पता है two factorial जो है वो two के बरादर होता है मतलब इन factorial को लिखने का एक और तरीक है कि आपके पास अगर three factorial लिखा हुए तो यह बराबर होगा four factorial divided by four मतलब एक number greater उसका factorial divided by government number for example अगर मैं आपको बुलू 10 factorial तो 10 factorial बराबर होगा 11 factorial divided by 11 इसी तरह 20 factorial बराबर होगा 21 factorial divided by 21 बिल्कुल बादर पैट्रेंट चलता हो रहे है इसी पैट्रेंट पे आप क्या करो जगा मेरे पास इतनी नहीं रहे इसी पैट्रेंट पे आप one factorial इसी पैट्रेंट पे आपने जिरो फैक्टोरियल को लिखना है जिरो फैक्टोरियल क्या होगा अब यहां तक नहीं रुके आप इस पैट्रेंट को नीचे तक लेके जाना चाहरे हो अब यह बड़ी इंपॉर्टन डेस्कों गौर्ट से आप लोग सुनना कि जीरो फैक्टोरियल तो आप देख लिए वन के बरादर होता है एक ही यहीं पेट्रेंट जो है यह मैं मांइस वन के उपर अप्लाया है अगर मैं मैं बुरूँ कि यह मैं इस पैट्रेंट को लिखना चाहरा हूं बिलकुल इस पैट्रेंट के तहव तो यहाँ पर कोई भी अच्छा बच्चा मुझे बता सकता है कि यह माइनस वन फैक्टोरिल को मैं इस पैटर्न के वदाबिक कैसे लिखूँगा Excellent माइनस वन फैक्टोरिल को मैं क्या लिखूँगा 0 फैक्टोरिल अपॉन 0 इसी तर लिखना चाहिए Solve करते है नहीं कर सकते है इसकी कोई वैल्यू नहीं है आप इसको डिफाइन नहीं कर सकते हैं तो यहां से आपने बात और यह सब नेगेटिव नंबर्स के लिए हैं यहां से आपने बात अबसर्व की कि नेगेटिव नंबर के फैक्टोरिल डिफाइन नहीं कर सकते हैं खासकर , तो उसके अलावां कैसे तो यहां से आपने रिजर्ट हैं नेकाला कि तो जिरो फेक्टोरियल को हमने इसी फॉर्मली के तहर्त डिफाइन कर लिया बन के बराता है, ठीक है, दूसरी बाद, आप लोगों को लेविल है भी छोटा, जो नेक्स्ट लेविल है न, इबन ग्रेजुएशन लेविल पे, अंडर ग्रेजुएशन लेविल पे ये चीज प आप positive numbers का निकाल सकते हैं, just positive integer का निकाल सकते हो, for example, अगर मैं आपको बुलू 1.5 का factorial निकालो, आप निकाल सकते हैं, ठीक है, ये factorial का मसला है, तो इस मसले को हमने overcome कैसे किया, gamma function से, अब gamma function क्या होता है, definitely आपनों को topic नहीं है, लेकिन बस understanding के लिए पता होना चाहिए, किसे क number, fraction हो, decimal, कुछ भी हो, 0.5 का, 1.5 का, 1.32 का, किसी भी number का, positive number का factorial निकाल सकते हो, इसी तरह, gamma function से आप किसी भी negative number का भी factorial निकाल सकते हो, minus 1.5, minus 2.34, बस एक चीज चाहे gamma function हो, चाहे factorial function हो, आप negative integers का नहीं निकाल सकते हैं, यह जहें में रखना, क्योंकि आप चाहे gamma function से निक चालो यहां factorial function से मसला अपने देख लिए कि जो negative integers है वो मसला करते है negative integer मतलब माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 इनका factorial नहीं आ सकता चाहे गया function से चाहे इस function से आप इनका नहीं निकाल सकते है negative numbers का निकाल सकते हो other than negative integer जैसे minus 1.5 minus 2.5 इनका निकाल सकते हैं एक और इतराज zero factorial पे होता है कि अगर इसको आप logical समझते होना तो logical बास समझ नहीं आती है क्यूंकि आपने factorial अभी देखा था कि factorial में आप क्या करते थे कोई number pick करते थे उसे नीचे जा दे थे उनको multiply कर रहते थे अब zero तो already one से नीचे है तो हमें की बात हज़न नहीं हो देख लिया mathematical हमें पता चल गया हम वहां से तो मुत्मेंग हो गए लेकिन हमें मैटली बास समझ नहीं आती कि यार यह है क्या चीज जीरो factorial वन कैसे हो सकता है जीरो होता समझ आता जीरो फेक्टरिल वन कैसे है तो सबसे पहरी बात तो आप लोगों के बताता हूं कि आप लोगोंने चीज पढ़ी थी के टू की पावर जीरो जो है यह बन होते है यह लॉजिकल बात कैसे समझ आप समझ नहीं सकते है बड़ा जीरो मतलब करो और शिरो को को मैं किसे आएगा लॉजिकल बाद समझ है वर्किंग इसकी बिल्कुल है वर्किंग का मसल़ीं इसकी भी पावर निचे वारा टूब पर लेओ नीचे वारा टूब पर आगा उसकी पावर नेगेटिव हो जाएगी तो लॉजिकल बाद हमें समझनी आजए थी इसमें इसी तरह जिरो फैक्टोरियल जो है ना कि लॉजिकल बच्चों को समझ नहीं आ रहा हुता है लेकिन लॉजिकल किस तरह समझेंगा इसको देखो इसके रहे मैं बहुत अची चीज बताता हूं यह आपको अभी पर्मटेश आपके सामने तीन नंबसए आपको बोलों कि इन तीन नंबथ को आप कितने तरीकों से कर सकते हों आप बोलोगे एक तरीका तो यह है के 100 5 6 5 4 वेtा है 5 156 पांचमा मैं ईयसी औहला है इन तीन नमड़्स को मैं छे तरीके से लिख सकता हूँ छे तरीके से आपको दिखा सकते हो इन अधर वर्स तीन चीजों को अरेंज कितने के से गर सकते safe यह ऐसे चीजिस को आप कितने तरह के सकते हो अगर साथसे आपके चीज को आप डेक्यान जाना इसका उसको औप सब्सक मुझे कर सकते हो दुसरे तरीका क्या होगा आप जस्ट चेनिंग करो 6 4 गें अंदर यह कर तो तीसर तरीका क्या होगा आप इसके अंदर कर दो 456 14 ग्या हो सकता है आप 6 को पहने लेओ मतलब 2-5 के साथ है ना आप 2-4 के साथ कर लो इस तरीके से फिर आप क्या करो आप 4 की जगा 6 लियाओ 645 6-5-4 फिर यह गढ़ो 645 तो फिर खेच तुम्हिन आपके साह्ट लइती है अब पेहली पूजिशन में बन भब फायब के साथ च्याँ और बनाओ फिर पेहली पूजिशन पर 6 लेब उसके साथ च्योर बनाओ फिर पहली पूजिशन में फोर लिए मतलब आप इस तरह ना चार तरेकों आपने चार नमबर्स को आपके आपके नमबर्स को आपके इस आ लिखोगे या इस तरह लिखोगे लिखोगे लोगजिकल बात यह है कि जीरो का मतलब होता है नथि आपके पास कुछ भी नहीं है अब अगर आपके पास कुछ भी नहीं है उसको आपने अगर शो करना है किसी दूसरे को जैसे अगर आपके पास तीन थे तो आप छे तरीके से शो कर सकेते अगर चार हैं तो आप 24 तरीके से शो कर रहेते इसी तरह अगर आपके पास nothing है कुछ भी नहीं है तो आप कितने तरीके से शो कर सकते हो एक तरीके से शोब हर सकते हो मैं आपको बोलो मैं कुछ चीज़ पकड़ी गए मैं अब मेरे पास nothing है तो जो मैं शोब करवार हो आपको फिरूदेנ्ग사 शोब करवार हूँ मतलल एक तरीक है और मैं आपको बूलो मेरे पास को कुछ भी नहीं है और मैं आपको भुछ करवा रहा रहा है तो चिसी भी नठीक को शो करवाने के एक तरीका है कि उसके अदर नफिंगो कुछ कि यह लॉजिकल बात समझाएगा मैं आपको क्वालिटी समझा दी कि क्या होता है ठीक है और आखनी चीज़ है फोर फेक्टोरियल से एलेटेट वह इसकी प्रॉपर्टी प्रॉपर्ट इसका मतलब यह है कि आम कर्में जो आप लोग बच्पन से पढ़ते वह आरोने चीज़े वह फेक्टोरियल पर अप्लाएं नहीं होती फॉर इसको हम लिखते हैं नोटा दिना अब यह क्या चीज़ होती है यह इसका मतलब होता है इंपोर्टेंट चीज नोट क क्या है मैं कि a plus b factorial का हरकी से मतलब नहीं होता कि यह बराबर है a factorial plus b factorial नहीं यह आपसे बराबर नहीं हो सकते हैं कि जहेंद में रखकों कभी भी बराबर नहीं होगा a factorial plus b factorial क्योंकि हम बच्पन से multiply करने क्या आदत है इस डिस्टिप्यूटिव प्रॉपर्टी होती है नहीं कि वह आदत है कि अगर मैं यहां पर बार टू लिख देता है तो आप एक को से multiply करते है प्लस बीज़ों को से multiply करते हैं यह फैक्टोरियल के अंदर ऐसा कुछ भी है दूसी चीज़ी से माइनस के अंदर भी है कि यह इसके लावा अगर आपके सामय लिखा और इसका बार लेना है तो यह हर्केज के बराभर नहीं होता ons कि आपके सामय लिखूं और फोर आपसे को इसको एक तरीका कि तो फोर था एट एट वैक्टोरियल इसका यह तरीका बिल्कुल भी नहीं है कि टू फेक्टोरियल मुल्टिप्लाइब नहीं इसका अंजर क्या होगा फोर फेक्टोरल होता है 2424 को दू से करो 48 इसका अंजर 48 है जबके यहां पे एट फेक्टोरियल का अंजर तो 5040 को एट से मुल्टिप्लाइकर दो बहुत बड़ा अंसर आएगा तो तीसरी बात आप में आप और चौंती बात अगर आपके पसलिकला हो टू ए फैक्टोरियल जी ब्रैकेट जायर सी बात है एक में रोल अदा करेंगे आपके इस तरहां लिखाओ 2A factorial तो हरके से इसके बरावर नहीं होता ये दोना चीज़ें अलागे है इसका मतलब क्या है कि A का factorial लो और उसको 2 से multiply करो और अगर ये इस तरह लिखा हो तब इसका मतलब सेम ही होगा अगर आपके सामने इस तरह लिखा है A की बात है कि 2 multiply हो रहा है A factorial से तो ये चीज़ कभी भी इसके बरावर नहीं होगी कि 2A का factorial यहाँ पर 2A का factorial आप ले रहे हो जबके यहाँ पर आप A का factorial ले रहे हो और उसको 2 से multiply कर ले हो यह उपर वाली बात को मैंने different तरहीके से लिखा है वहाँ पर A भी बात की थी यहाँ पर मैंने एक A भी या एक number लिया कहने का मतलब यह A factorial को 2 से multiply करो यह अलग बात है और 2A का factorial लो यह अलग बात है तो चार चीज़े मैं लिख वाई है जो आप लोग समझते हो कि factorial में भी चीज़ अप्लाय होती है नहीं से solve करवा रहा हूं कि कुछ उनस्षी में जब E-Cat का test होता है तो वहाँ पर के लिख लाव नहीं होता और वैसे भी आपको के लिख बगएर maximum चीज़ें आने चाहिए जहां मजबूरी हो वहाँ के लिख लुटाया तो जैसे मैं सब्सक्राइब तो उसमें आपको बोला मैं कि मैं सिंप्लीफाइब करो एट वैक्टोरियल अपॉन फैक्टोरियल को मैं बताया था अपनी मर्जे से कहीं भी रोख सकते हूं तो मैं इसको इसको तरह निख सकता हूं यह किल्कुटर के बगार भी आप मल्टिप्लाय कर सकते हो पेज़े लिए पार्ट नमर्प पॉर में भी करना है तैन इंटो एट इंटो सैन फेक्टोरियल कैंसल कर देना शुरूं की तीन टर्म होंगी बटिप्लाय कर देना पार्ट निबर फाइस निखा वे लिखा है वे तो कहीं आप कर सकते हों लेकिन यहां पर पेपर में तो नहीं आएगा एंसी क्यों अगर आग्या तो किल्गुंडर से कर लेना पार्ट नमर्प इसको कैसे करोगे आपको पता है तो टेन इंटु नाइंट करोगे वन प्रेंटी के अंदर तो यह हो जाएगा 210 उसके पार्ट नमर्प 7 पे अगर आप आप आओ तो लिखा है और नीचे जो डिवीजन में है तो इसको तो आपस में आप कैंसल कर सकते हो रही बात एट वेक्टोरियल अब देखो एट वेक्टोरियल क्या होगा 5040 को अगर आप एट से मल्टिप्लाइब करोगे और यह जो उपर लिखा है इनको आप नौमली तरह सिंप्लिवाइब कर नी सकते हैं इतना आप कर सकते हो अब आप इंट अब इस तरह पूरा एक्स्पेंड कर दो इस तरह और क्या कैंसल हो रहा है फाइफ को कैंसल कर सकते हो यह सब्सक्राइब जाएगा आप 7 को आपस में कैंसल कर सकते हो तो उपर आपके पास बचा 2,3,13 अच्छा 3 और 3 को आप कैंसल कर दो अच्छा इसको इससे कैंसल कर दो तो अब आपके पास उत्तर बचा ज़स्ट 13 अगर अलका पुलका कोई मिस्टे को तो बता देना हुझे उपर 13 बचा बचल आपके क्रीं पैसा नाइं पेंक्ली और 4 फैक्रयेटे च्प्रीजट्रीर देशेटा ह्यूंसल नाइं पो सकते हो नीचे लिखा नहीं पो और रेका watching कृइय। अगर आपकेश्ञर को सेवन फैक्क्टॉयर तक एंस्पेंड करो भी तो फिर जारेक्ट तो हरचीज और नीचे क्या होगा क्यूब तो फिल्हाल को भी आप कर सकते हो फॉर का क्यूब इसी तरह थी का क्यूब इसी तरह टू का क्यूब वन को आप बहुत करतो तो अब अगर आप देखो एक सब्सक्राइब से यह तो कैंसल हो जाएगा उपर सेवें बच गया है देख रहते हैं क्या करना उसको उससे पहले और चीज़ा देख लो आप जैसे लिखाव है नाइन का स्कॉयर क्या होगा नाइन को ब्रेक कर सकते हो थी का थी का स्कॉयर तो यह थी की पावर फॉर है बेसी तो अगर आप चीज का क्या कर सकते हो यहां सदिख रोड़काश को स्कॉयर ऑफ और फोर का क्यों होता है स्ट्री फोर इसका मतलब यह वाली चीज अपसमें जाए इसके अपके बाद आपकी कैंसलेशन हो रही है और क्या cancel आप कर सकते हो उपर देखो seven factorial है अब seven factorial को आप लिख सकते हो seven into six into five four three two इस तरह आप लिख सकते हो अब आपने मसीर इसको simplify करना है कैसे नीचे लिखावे two का cube अब two का cube क्या होता है eight होता है अब eight आपको कहीं नदर आ रहीगा लेकिन आपको indirect तोर पर मिल सकता है कैसे इस two को फोर से मुल्टिप्लाय करोगे eight आए गाना तो two और four को cancel करो नीचे इसको cancel कर दो एक और चीज आपकी cancel होगे तो नीचे देखो अभी तो मतलब नीचे five बचावे पहले देखें तो उपर क्या बचा रहा है यह वाला three है उपर आपके पास three seven six और three बचावे three का square कर लेते हैं इस तरह लिख लेते हैं और नीचे बचावे five multiply five है अब कोई cancellation यहां पर नहीं होगी कोई नंबर एक दूसरे से cancel नहीं होगा तो इसका मतलब आपके पास को हल नहीं होगा मतलब multiply करने के लाबा कोई हल नहीं यहां तो यह है नाइन नाइन को सब्सक्राइब करोगे 63 हो जाएगा ठीक है और 63 को आपने six से multiply करना है 63 को अगर आप six से multiply करो यह सब्सक्राइब कर सकते हो इतनी कि मुश्क्राइब कर सकते हो इतनी कि मुश्क्राइब क्या होता है यह फॉर्मला आपको नदर आ रहा है 9 इं तो यह आप इसको लिख सकते हो 9 x 7 art यह आप इसमें एंटर हो जाएगे यह 4 टाइम जाएगा तो फॉर्मला पहले फैक्टोरियल थे आप उसको प्रेक्शन की फ़र्म में सिम्पाइब कर अब आपके पास एकस्ट्रेशन लिखी नहीं आपने फैक्टोर्म में एक्सपेंड करना है तो जैसे कुछ नमेर टू है उसके पार्ट नमर बन प्यारा आप आओ तो लिखा वह है एक इंटू फाइव इंटू फॉर अब फैक्टोरियल में करवट करने तो आप क्या करो फोर के बाद जो फैक्टोरियल आते हैं उसे मुल्टिप्लाइड तो देखो सिंपल एक्सप्रेशन थी आपने इसको फैक्टोरियल के फॉर्म में एक्सपेंड कर दी हैं उसके बाद पार्ट नमर टू है यही काम करोगा ट्वैल इंटू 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 टैन आप क्या करना नाइन फैक्टोरियल से मुल्टिप्लाइड कर देना तो यह हो तो पार्ट टमबर ट्री में उपर भी ट्रेशन लाने कैसे लागे अब इस चीज को नॉमली आपका इसको डिसेंडिंग और में लिखा बड़े से चोटा लिखा होते हैं यहां पर चोटे से बड़ा लिखा है तो आप इसको इसको आप लिखो समझेंगे आपको असानी यह तो उपर आप फेक्टोरियल में गन्वर्ट कर दिया डिनॉमिनेटर में लिखा है इन्टू फाइल लाने के लिए फोर फेक्टोरियल से मल्टिप्राइड करना पड़ेगा उपर भी कर दो नीचे भी कर दो तो बहोगा क्या यह उपर भी एक्ष्प्रेशन है यह बन ज इस तरीके से आप इसको फेक्टोरियल की फॉर्म में इसको लिखना है अब एक्सप्रेस कैसे करोगे उसका एक तरीक है करने का बहुत तरीक होता है लेकिन एक होता है कि आपने जो आपको सिंप्रिकेशन नदर आ लिए यह वह आपने करके इसको फ्रेक्शन की फॉर्म में कंवर्ट कर दिया यह आप से डिवांड की जाएगी पेपर में तो खर नहीं आएगा लेकिन वैसी मैं आपको इसको इस तरह लिखता है अब एक तो लिखने का तरीका सब्सक्राइब करना है तो मेरे पास तरीका पतापिक करते हैं पहले आप देखो आप लिख सकते हों यह करने का फायदा यहां के आप आप ले सकते हैं इसमें से एन फैक्टोरियल अपॉन आप आर प्लस वन और यहां से बच जाएगा सिंपल वन बच जाएगा आप इसको सिंप्लिफाइग कर लो यह तो अपनी जगा पे मौजूद है यह हो जाएगा आर इसको आप लिख सकते हो अं प्लस आल प्लस तू इसी सब्सके सरी के लिफिए टीनॉमिनेटर में और इंटो आर प्लस वन अगर आप लगी नमर से लगा जाएगा सिंप्लिफ्टराय को सब्सक्राइगा हो जैसे मैं से मुल्टिप्लाय करूंगा तो यह क्या हो जाएगा और प्लस वन फैक्टोरीयल होता है यह वो फॉर्म है जो करेक्ट फॉर्म है जो इस तरीके से आपने इसको लिखना है जबकि शुरू में आपका रूट सांसा रहा होता कर सकते हो जैसे इसको आर प्लस सब्सक्राइब कर दोगे तो आपके पस अंसर आजए का मतलब यह के रूड के सिंप्लिफिकेशन निकिन करना है कि इनको बोलो कि बस्यार मैंने कर लिया मतलब मैंने पहला स्टेफ कर लिया उसके बाद में कुछ नहीं कर रहा है यहां तक नहीं आप चोड़ सकते हैं या तो यह वरी टेक्निक लगा होगे इससे भी आपके आप स्ब्सक्राइब तब आपको सिग्लिफाइब करना पड़ेगा उसके बाद आपका आपका इसा तरीके से पार नु स्टेंबर क्यों वहां अप्लस वां एक नहीं इसी तरह एंड प्लस एक्टोरियल से इसी तरह न प्लस वांट करोगे यहां प्लब यहां पर लिखोगे एंप्लस वन मैं टिप्लाइब इसको ऐसी रेंड दो इसी तरह इसका आप लिखोगे आप लस्वन इंटू आप अब देखो कॉमन गया रहे एक तो आपको नजर आ रहा है निम्रेटर में एंफेक्टोरिल कॉमन आ रहे हैं और आप दिनॉमिनेटर में द सब्सक्राइब करो और सबसे एं से मंसे करो और और कीमों आआइब करो तो इंसके अन। अंदर मजीद मेल और मनक definite confirmed लेलो या कुछ कॉमन लेके कुछ फास मज़ा आएगा नहीं इसके लिए यह तीन ट्रम है ना एन आर आर प्लस एम आप इसमें से कुछ कॉमन आ नहीं सकता लेकिन एक काम कर सकते हैं वैसे अगर मैं आर को कॉमन लेलो इन दो ट्रम से तो यह एन प्लस वन हो जाएगा और लिए तो खास इंपलिविकेशन इसके बाद हो नहीं सकती आप ऐसी रहने तो आप लिए अपको स्विकेशन करना पड़ता है तो इंचार्ज करते हैं आप डारेक्शन करके सौल्फ कर लिए तो बार इस परिकेस आप सौल्फ करोंगे बच्चों सिक्स पॉइंट एवन जो लिए